अक्सर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही कुछ फेक खबरें आगे चलकर सही साबित हो जाती है और ऐसी एक खबर सामने आ रही है। कुछ समय पहले हर जगह हार्दिक पांड्या और नताशा के तलाक की खबरें वायरल हो रही थी। इसके बाद नताशा की एक पोस्ट से सबको लगा कि यह अफवाह है, लेकिन अब हार्दिक पांड्या और नताशा स्टेनकोविक अलग हो गए हैं। दोनों ने इंस्टाग्राम पर इस बात की जानकारी अपने फैंस को दे दी है। वहीं हार्दिक का कहना है कि अब वे और नताशा मिलकर बेटे अगस्त्य को हर खुशी देने की कोशिश करेंगे। हार्दिक ने लिखा, 4 साल साथ रहने के बाद नताशा और मैंने मिलकर अलग होने का फैसला किया है। हमने साथ मिलकर बहुत कोशिश की और सब कुछ लगा दिया। अब हमें लगता है कि अलग होने में ही हम दोनों की भलाई है। हार्दिक ने तलाक को लेकर अपनी पोस्ट में आगे लिखा, यह नताशा और मेरे लिए एक मुश्किल फैसला था। हमने एक परिवार के तौर पर बढ़ते हुए आनंद लिया, एक दूसरे के रिस्पेक्ट की और साथ दिया। हमें अगस्त्य का तोहफा मिला, वही अब हम दोनों की जिंदगी का सेंटर पॉइंट रहेगा। हम एक दूसरे का पूरा साथ देंगे ताकि हम अपने बेटे अगस्त्य के लिए हर वो काम करें जिससे उसे खुशी मिल सके। सभी से रिक्वेस्ट करते हैं कि इस संवेदनशील मौके पर आप लोग हमें प्राइवेसी देंगे। हार्दिक और नताशा के बीच तलाक की खबरें कई दिनों से आ रही थी। वहीं नताशा ने टी-20 वर्ल्ड कप में टीम इंडिया की जीत के बावजूद भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक भी पोस्ट नहीं शेयर की थी। नताशा ने अब एक इंस्टाग्राम पोस्ट की है जिसमें एक सूटकेस और घर की तस्वीर थी। इस पोस्ट के जरिए उन्होंने अपने घर सर्बिया जाने की ओर इशारा किया था। हार्दिक ने 1 जनवरी 2020 को नताशा से सगाई की थी। इसकी जानकारी उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए दी थी। दोनों 31 मई 2020 को शादी के बंधन में बंधे थे। उसी साल 30 जुलाई 2020 को उनके बेटे अगस्त्य का जन्म हुआ था। नताशा और हार्दिक के अलग होने की खबरें आईपीएल के समय से आने लगी थी। उस समय कहा जा रहा था कि दोनों अपने रास्ते अलग कर लिए हैं। कपल के अलग होने की खबरों को हवा तब मिली जब नताशा ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से हार्दिक के साथ शादी की तस्वीरें हटा दी थी। फिर कुछ दिनों बाद नताशा ने इन तस्वीरों को रिस्टोर करके तलाक की अफवाहों पर विराम लगा दिया था, लेकिन अब दोनों तलाक ले रहे हैं।